नमस्कार आप सभी का प्यानाई टाफ़ों में स्वागत हैं आज हमारे बीच में बेट रहे हैं सद्वाबना सेवा संस्थान के CMD और अध्यक्ष अनिल सिंग जी और अनिल सिंग जी से हम जानना चाहेंगे पिछले काफी वर्सों से ज़िए सद्वाबना सेवा संस्थान हम लोगों ने 2010 में सुरू की थी और जिस समय हमने यह सद्वाबना सेवा संस्थान सुरू की थी तो हमने यह नहीं सुचाता कि आज जिस मुकाम पर है हम उस मुकाम तक पहुँच जाएंगे शुरू में जिस समय हमने शुरू की थी तो हमारे पास सीमित संसाधन थे मेरे कुछ मित्र थे मैंने उनसे कहा कि मेरा एक संस्था का विचार है बनाने का तो उन्होंने कहा क्या करना चाहते हो मैंना का मेरा सबसे है कि सड़क दुरगंटना में जितने लोग जो गायल होते हैं आदे से ज्यादा सड़क पर ही दम तोड़ देते हैं तो उनके लिए कुछ करने का मन है मेरा तो मेरे मित्रों ने उसको बड़ा सहरा आया और यही चीज़े मैंने उस समय के जिलातकारी जित्रों से बात की तो हमारा विचार था एक दो एंबुलेंस जहां बहुत ज़्यादा दुरगंटना होती है वहां खड़ी कर दिये उसके पीछे थोड़ा सा एक मकसद यह था कि मेरे छोटे भाई कर सड़क दुरगंटना में ही दैत हुई थी तो मन में एक यह भी था कि यदि उसको समय से नजदीक के किसी अस्पिताल में पहुचा दिया जाता तो साइध हो सकता था कि वो हमारे बीच में होता वो दो तीन घंटे तक ऐसी सलक पर तलबता रहा किसी ने उसको कोई किसी तरीके की मदद नहीं की एक दिल में यह था दूसरा कि अब कुछ लोगों ने मेरे से यह भी कहा साब एक दो एम्बूलेंस से आप कितनी दुरगटनाओं के लोगों को मदद कर लेंगे या लेकिन मेरा जो होसला अब जाई किया वो धीपक गरवाल जी ने किया उन्हेंने कहा नहीं नहीं छोटे से ही बड़ा होता है आप सुरू करिए और मैं आपक की सबने कुछ ना कुछ हेल्प के साथ में कहा कि नहीं आप सुरू करिए और हम लोग आपके साथ हैं तो हम लोगों के सुरू होते हुए एक दो एम्बूलेंस से करते करते भी हम लोगों ने पंद्रे एम्बूलेंस से यह सुरू बात की और पंद्रे एम्बूलेंस से जिस कुछ लोग अलग अलग तरीके की बाते कर नदे लगे साहब राजीती करेगा एपर जब मेंले का लेगा फिर जब मेंले के का लिशन निकल के तर brag को एम पी का लेखन लड़ेगा को उझा कर रहा है यह राज सवा के लिए कर रहा है यह सारी flames लेकिन कि मैंने उन्स चर्चाओं पे कभी ध्यान ने दिया मैंने हमेशा और हमेशा यही सुचा किस तरीके से हम जन सेवा कर सकते हैं हम ने देखा है आपके जहें अबुलेंस सद्वाना सेवा संथाज वह पिछले दस सालों में 11 स्टेट्स में आपने जह हुआ कि जहाँ-जहाँ मेरे मित्र थे मैंने उनसे कहा कि आप लोगों को भी इसमें सही हो करना चाहिए जैसे कोई राजिस्थान में था राजिस्थान में जैपूर में थे मेरे मित्र उन्होंने कहा कि मेरे चोटे भाई का एक्सिजेंट सड़क दुरगटना में हुआ है मैं भी एक अम्बूलेंस आपकी संस्ता को देना चाहता हूँ इस तरीके से करते करते मित्र थे कुछ जानकार थे उनके जानकार थे इस तरीके से कहीं न कहीं अलग अलग प्रदेशों में लोग जुड़ते गए मेरे से और आज हम 318 ambulance चला रहे हैं और आपको एक सबसे बड़ी बात बता दूँ कि आज की डेट में हमारे पास करीब 79 लोग वेटिंग में हैं कि एक साल के लिए हम एक ambulance एड़ॉप्ट करेंगे कोई अपने एक grandfather के नाम पर चलाता है कोई अपने किसी जै कोई दुरहटा में खतम हो गया तो उसके नाम पर चलाता है उसमें हम लोगों ने एक उसमें कोई हमारा कोई प्रॉफिट वाला कोई वो नहीं है ड्राइवर की सेल ली जितना उसमें ओइल खर्चा होता है जितना गाड़ी की एक maintenance में आता है तो हम लोगों के नॉर्मल ही एक हम लोगों ने लगाया हुआ है वो भी हम लोग डारेक्ट गाड़ी के नाम से हमने अकाउंस खुलाये हु वही डारेक्ट उसको सैल्ली देता है वही डारेक्ट ओएल का पैसा देता है वही जब गाड़ी सर्विस होने जाती है वो उसका खर्चा उठाता है इस समभीचों में जो प्रक्रिया होती है जैसे कोई आप एमलें गुक करता है इसके लिए आपने कोई तोर फ्री नंबर या फिर हम हास्पिटल को फोन करते हैं क्या वेस्थाएं है देखे हमारा हमारा एक निजी नंबर है 954 004 009 यह हमारा निजी नंबर है और आपको यह जानकर भी बड़ा अश्चरिय होगा कि हम लोग सरकारी कॉले भी आदी से जादा हमी अटेंड करते हैं कि वहां कुछ ल कि आप इस नंबर बात कर लेजिए हम लोग हमारी पूरा प्रयास होता है कि जितना भी ज्यादा से ज्यादा हम लोगों की मदद कर सके हमारा पूरा प्रयास ही होता है कि हम लोग उनकी मदद करें अब आज के दोर में जो यह कोविड नाइंटी का जो हमारी की का समय चल रह पर कितना असर प्रड़ा है क्योंकि आपके कर्मचारी विजह उनको पासर जोगर की है क्या बेवस्थाएं सरकार दोरह कराईगी है या फिर आप अपने नहीं हमने अलग अलग जहां जहां हमारी एंबूलेंस हैं वहां जिलापरसासन को हमने उन गाड़ियों को सौपा हुआ है या उनको जो भी हमारे पास कॉल आती है तो हम उनको यहीं बोलते हैं कि आप इस जिलापरसासन से पहले यहनुमोती लेले उसके बाद में हम से हम जहां भी कहेंगे हम लोग अपनी अबूलेंस पूरा हमारे अंडर में गाड़ियां हैं हम कोशिश कर रहे हैं कि कोई भी कॉल मिशना हो अब जैसा कि लागडाउन का सब्सक्राइब करेबं तीन महीं तक चलेगा इस लागडाउन के समय में आपके जो कर्मचारी जैसे आप यह इंडस्टी जहें उस इंडस्टी में आप क् सब्सक्राइब करें तक तो सरकार ने कोई मज़द नहीं किया हमारा प्रयास यह है कि हमारे जो करमचारी हैं उनको किसी तरह की कोई परिशानी ना हो उनको टाइम से उसको जो उनका सेलरी यह वो मिले हमने आपको बताएं सद्वावना सिवा संस्थान की तरफ से आज तक क सब्सक्राइब कर चुके हैं आम लोगों को सद्वावना सिवा संस्थान की तरफ से हम पिछले बाइस तारिक से लगातार यह काम कर रहे हैं और हमारा प्रयास है कि कोई भी यदि हमारी जानकारी में है तो भूका ना सोए मतलब आपकी कहने का यह है कि आप पूरी जहत त्रीके से कीचन चला रहे है या फिर सिर्फ रासं समा लेगाने रही हुए हुए हम लोगों ने जैसे कभी दाल चावल बनाया है कभी कड़ी चावल बनाए थे कभी खिचली बनाई थी इस टाइप से हमने पैकेट बनाए हम पांसो के करीब डेली पैकेट बनाते हैं वो पैकेट अलग से एक हमने निठारी गाओं में बेस मेमोरियल पबलिक स्कूल है वहां हमने एक रासन बितलन के इंदर खुला हुआ है जैसे कोई भी कॉल आती है तो हम लोग वहां कॉल कर देते हैं और कॉल के साथ ही जो भी बंद की जाती है जब गेट में गुछते हैं यह हमारा प्रयास यह है कि जितना भी किसी की मदद हो सकती है हम मदद करें एक बहुत बड़ा सवाल होगा लागडाउन खुलने के बाद यह होगा कि इस लागडाउन के दर्मेहन भारत की अर्ष्ट था वह प्लस आपके लिस्ट है उनको किस सुजाब देना चाहिए देखिए मैं सरकार को एक बात का सुजाब तो देना ही चाहूंगा कि जितने भी यह इन्ड assessments यह मीडियम क्लास के लोग है इन लोगों के लिए इनको कोई ना कोई पैके जरूर निकालना चाहिए माज तक की सैली सरफ लोगों ने आसानी से दे दी लेकिन आप्रैल की सैली घर बैठके देना एकम कलास को और आने वाले समय में तो यह बहुत ज्यादा फेस करना पड़ेगा जैसा कि मैं आपके बारे में पसंद्ली भी जानता हूं मैंने अक्सर देखा है आप एक मुझे लगता है कि पहले से छोटी सी यह किछन चलाते हैं जिसके माध्यम से जो रह चलते जो भूखा रह जाता है क और उसमें क्या आपने और इंग्लिमिर्शन की है देखे पहले मेरा इसका एक बहुत बड़ा प्लान था बनाने का मैंने का काफी होटल वालों से संपर किया था जितनी भी यह यहां पर आपके मेरिज होम हैं उनसे भी संपर किया था कि जितना भी खाना आपका बसता है उस इसको आप हम लोग को दे दिया करें जिससे कि हम यह जो भूके लोग हैं हम लोगोंने आपको बताए हम लोगोंने पंदरा फ्रिज मगाए हुए थे जो कि पंदरा इस नौइडा के पॉइंटों पे रखवाने का वो था कि कोई भी आए और खाने का सामान रख भी सकता है और जो निडी है जिसको चाहिए वो उसमें से निकाल के खा सकता है यह हमारा पूरा एक प्लान बना हुआ तयार था लेकिन राजनीती समझ लो या हम उस चीज को सही जगा तक पहुंचा नहीं पाए हमें उसकी किसी ने परमिसन नहीं दी कोई निवाद उसमें भी आप बहुत अच्छा कर रहे हैं समाज में जो आप नीशे तफके को लोगों की जो आपकी मदर चलती हो अकसर दिखा गया है आपने बहुत अच्छा प्रयास किया उपने प्रयास है जितना आप कर देना चाहेंगे और इस लाग डाउन के समय में आप जनता को क्या सुझाओ देना चाहेंगे, वो क्या करें और क्या ना करें। देखें, मैं जनता को से यही कहना चाहूंगा, कि वे अपने परवार के साथ धर में रहें, सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल लखें, साथ-साथ, अपने करीब में, जो भी नजदीक में, या ऐसा उनकी जानकारी में आए कि कोई भूका है, तो उसकी मदद करें, और वो जिस भी लाएक है, मैं इस नौईडा चित्र के लोगों से जरूर यह कहना चाहूंगा, कि इतने संपन परवार हैं, यहाँ पर मैं जिनको पर्सनल भी जानता हूँ, जो अभी तक इस और ध्यान नहीं दे रहे हैं, जिनकी पैचान नौईडा ने बनाई है, मेरा उनसे भी निवेदन है, कि वो बहार निकलें, लोगों की मदद करें, और मदद के साथ साथ, सरकार की भी मदद करें, क्योंकि मैं उनको जानता हूं कि उनको नौईडा ने पैचान दी नौईडा से उन्होंने बहुत कुछ कमाया है तो मेरा उन से भी निवेदन है कि वह नौईडा के लिए और उत्तरप्रदेस सरकार के लिए और केंच सजा के लिए मदद करें कि आपकी दिन्चरिया क्या होती है आज के दिनों में देखे मेरी जो दिंचरिया है मेरे को सब लोग बना करते हैं यहां तक कि मेरी सोशाइटी में भी लोग मेरे खिलाफ हो गए हैं कि आप सोसाइटी से डेली निकल ले हैं मैं सोसाइटी से अकेला गारी ड्राइव करता हूँ मैं निकलता हूँ मैं उनको रुकेश करता हूँ कि मैं अकेला जा रहा हूँ लेकिन जा रहा हूँ ऐसे कारे के लिए कि जहां मैं दस परवारों को भूका सोने से बचा रहा हूं मैं निकलता हूं मेरा एक टार्गेट यह रहता है कि मैं ऐसी जगह जाता हूं कि जब मेरे पास कॉल आता है कि उन कॉलों में मैं देखता हूं कहां कहां सच्चा ही है अकिला जाता हूं किसी को लेके नहीं जाता हूं मेरे सा मेरी गाड़ी में आपको आता दाल्चावल भी मिलेंगे मास्क और वह मी पंपार Καιस की ग्रैस की देने के लिए और आप गणी हैक्स करुंबƯिए इस बात के साथ कि आप लोग प्ली नाई टॉक्से जोने के लिए पियनाई न्यूज को सब्सक्राइब करें और हमें लाइक करें